आप कोई भी सर्किट को रिपेयर करते हैं और उस सर्किट से रिलेटेड क्या इशू आता है, चाहे वो एम्पियर चेक करना हो कि कंट्रोलर चार्जर या मोटर कितना एम्पियर ले रहा है या वोल्ट कितना ले रहा है, तो यहाँ पे देखेंगे हर एक चीज़ को एनालॉग और डिजिटल में यहाँ पे आपको दिखाया गया है, जो कि हेलो फ्रेंड, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और ये एक नया लैब है जो कि ई व्हीकल का लैब है, जहाँ पे हम ई व्हीकल की जो ट्रेनिंग है वो देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये कंप्लीट हमने नया लैब को जो है ये बनाया है। और ये जैसे कि हमारा जो कोर्सेस है ई व्हीकल का, जिसमें हम e-rickshaw हो गया, ई बाइक हो गया, ई कार हो गया, ई साइकिल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक में जो बैटरी से यूज होने वाले जो डिवाइस मतलब जो गाड़ियाँ जो आजकल जो चल रही है उसका जो है हमने जो हमारा दूसरा लैब है वो तो है ही, लेकिन हमने इस लैब को जो है वो बनाया है प्रॉपर। जैसे आप देखेंगे स्टार्टिंग जो है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास हर एक टाइप के जो है कंट्रोलर पड़े हैं और चार्जर जो है, तो ये प्रॉपर ये लैब जो है वो हम इसी के लिए बनाए कि service center जैसा है, जिसमें आप जैसे कि आप कोई भी कंट्रोलर चार्जर हमें भेजते हैं तो यहाँ पे वो रिपेयरिंग हो सके, और प्लस क्लासेस का जो है प्रॉपर जो है यहाँ पे सेटअप बना हुआ है। जैसे कि आप देखेंगे कि यहाँ पे अलग अलग टाइप के जो चार्जर होते हैं, चाहे वो एक्ज्यूम हो गया, यूटीएल हो गया, या नॉर्मल चार्जर या रोटरी चार्जर, हर एक टाइप का चार्जर प्लस यहाँ पे ये कंट्रोलर आप देखेंगे कि एक से बढ़कर एक जो है अलग अलग टाइप के कंट्रोलर है। तो ये बेसिकली ये लैब जो है हम service center मतलब जो है क्लास तो चलेगा ही चलेगा, लेकिन service center जैसे बैठ के आप स्टूडेंट जो है यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्लस सबसे मेन चीज़ें है यहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे आप दिखाइए, ये जो चीज़ें हैं वो आप देख के हैरान हो जाएंगे कि ये है क्या, जिसमें आपको हर एक टाइप का कंप्लीट, अगर आप कोई भी सर्किट को रिपेयर करते हैं और उस सर्किट से रिलेटेड क्या इशू आता है, चाहे वो एम्पियर चेक करना हो कि कंट्रोलर चार्जर या मोटर कितना एम्पियर ले रहा है या वोल्ट कितना ले रहा है, तो यहाँ पे देखेंगे हर एक चीज़ को एनालॉग और डिजिटल में यहाँ पे आपको दिखाया गया है, जो कि हम जब भी चेक करेंगे इसके थ्रू, तो इस पे भी और बड़े मतलब मैं वीडियो आपको बनाऊंगा, जिसमें आपके देखिए एम्पियर, डीसी एम्पियर के लिए हो गया, ये डीसी वोल्टेज के लिए हो गया, ये एनालॉग एम्पियर के लिए हो गया, एसी एम्पियर के लिए हो गया, प्लस एक एक ये, ये डिजिटली जो है सो यहाँ पे आपको दिख रहा है हर एक टाइप का कि किसका क्या यूज होता है, और हर एक बटन प्लस हर एक सर्किट के बारे में आपको प्रॉपर डिटेल से हम बताएंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो में मैं ये लैब का बना रहा हूँ कि ये लैब में जो है आप देख सकते हैं कंप्लीटली ये ई व्हीकल का लैब है।
और इस लैब में हर एक टाइप के कंट्रोलर, चार्जर, मोटर, वायरिंग सबकी रिपेयरिंग के क्लासेस चलता है और एक एक चीज़ को हम प्रॉपर एक्सप्लेन करेंगे और एक एक चीज़ को प्रॉपर हम डिटेल से आपको बताएंगे कि उसको हमें अगर कोई भी सर्किट को रिपेयर करना है तो हम बेसिक से लेके, चाहे वो सर्किट की बात करें, हम बोर्ड पे ब्लॉक डायग्राम के थ्रू या जो है डीएसओ मशीन देखेंगे, डीएसओ मशीन से हम कैसे यूज करेंगे, प्लस ये अलग अलग जो है मीटर है, वोल्ट मीटर है, डिजिटल मीटर है, इस मीटर के द्वारा हम कैसे बोर्ड को रिपेयर करेंगे और कहाँ पे कितना एम्पियर आएगा, किस एम्पियर से हम उसको कैसे कंफर्म करेंगे कि ये कंपोनेंट ख़राब है। तो ये कंप्लीट एक दोबारा दोबारा एक बार आप लैब को पूरा दिखाइए, जिससे कि आप ये देख सकें कि यहाँ पे आपको हर एक कंपोनेंट, हर एक डिवाइस, हर एक टूल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और आप सबको पता है कि हमारे पास जो है हर एक टाइप के कोर्सेस हम कराते हैं, चाहे वो Laptop Repairing हो गया, Mobile Repairing हो गया, सीसीटीवी हो गया, एलईडी टीवी हो गया, ई व्हीकल हो गया, प्लस जो है हमारा एसी रिपेयरिंग का कोर्सेस हो गया। तो हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासेस चलता है। लेकिन हम आपको गाइड यही करेंगे कि अगर आपको किसी भी टाइप का कोर्सेस करना है तो आप ऑफलाइन आके करिए, ठीक है, ऑनलाइन नहीं, क्योंकि ऑनलाइन में उतना परफेक्शन नहीं होता है जितना ऑफलाइन में होता है। ऑनलाइन सीख के आप हंड्रेड परसेंट कभी भी रिपेयरिंग नहीं कर सकते, आप कहीं से भी करते हो, लेकिन ऑफलाइन आते हो तो हंड्रेड परसेंट आप रिपेयरिंग यहाँ से आप कर सकते हो। और जो भी क्लासेस है वो सब प्रॉपर लाइव आपको कराया जाता है, हर एक जो भी मशीन टूल्स है उन सब पे। प्लस जब तक आपको रिपेयरिंग नहीं आता है तब तक आप सीख सकते हैं और उसके बाद से भी आपका बैकअप सपोर्ट रहता है। तो बस ये भी वीडियो जो हम बेसिकली इसीलिए बनाए हैं कि आप देख सकें इस लैब को और इस लैब में क्या है, कौन सा टूल्स, जैसे आप देखेंगे अलग अलग टाइप के कंट्रोलर पड़े हैं, प्लस यहाँ पे अलग अलग टाइप के जो चार्जर हैं और ये सब कंट्रोलर हमारे पास रिपेयर के लिए आते हैं, ये मोटर पड़े हैं। तो इसको हमें कैसे कैसे चेक करना, हर एक जगह पे जी एमसीबी लगा हुआ है, जिससे कि आप जो है यहाँ पे बैठ के आप उस कंट्रोलर को या चार्जर को चेक कर सके, यहाँ पे बैठ के प्रॉपर चेक कर सकें, यहाँ पे बैठ के प्रॉपर चेक कर सकें। तो हर एक के लिए एक सीट बनाया गया है जिस सीट को आप यूज कर सकते हैं और रिपेयरिंग में या प्रैक्टिस करा रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको प्रॉपर यूज कर सकते हैं। रही बात जो है कि ये एक लाइन जो है, जैसे ई व्हीकल का जो लाइन है, आपको पता है कि आने वाले एक दो साल के अंदर, आने वाले एक दो साल के अंदर हर एक जो भी जो गाड़ियां हैं वो सब इलेक्ट्रिक होने वाली है। इलेक्ट्रिक का मतलब है, आप देखें पेट्रोल डीजल का जो दाम है वो दिन पर दिन कितना बढ़ रहा है। और मार्केट में भी आप देखेंगे कि हर एक कोई, चाहे वो गाड़ी की, कार की बात करें, साइकिल की बात करें या बाइक की बात करें, वो कौन सा वाला ले रहा है, इलेक्ट्रिक वाला। तो आने वाले टाइम में इसी का यूज, मतलब स्कोप है और कहीं पे भी ये करने के बाद आप जॉब या अपना बिजनेस आराम से कर सकते हैं और इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है। अगर आपके पास जो है कम बजट है और कम बजट में कोई एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप इजीली इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये देख के अच्छा लगा होगा, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया। और ये मैं बार बार ये ये इस बोर्ड के बारे में बताना चाहूँगा कि ये बोर्ड को अगर आपको भी बनवाना है तो हम ये आपको बना के दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ट्रेनिंग आके लेना पड़ेगा। मतलब जब तक इसके बारे में यहाँ पे आके ट्रेनिंग नहीं लेंगे तब तक आप इसको प्रॉपर यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एक एक चीज़ को आपको एक प्रॉपर एक्सप्लेन किया जाएगा कि इसमें जो है इस इसका यूज क्या होता है, इसका यूज क्या होता है, ये जितने भी कनेक्टर लगे हैं इसमें जो ये नंबर लिखा है, नंबर से क्या होता है, प्रॉपर एक एक चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे। तो अगर आपको चाहिए, या हम अपने स्टूडेंट से भी बनवाते हैं, अगर आपको यहाँ कोर्स करते हैं तो उनसे भी ये बनवाते हैं हम। तो बस ये वीडियो यहीं तक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।